आपने अब तक कई बार सुना होगा और कई बार अखबार में यह पढ़ा होगा कि तेज रफ्तार में जा रही ट्रक के नीचे बाइक सवार आ गए हैं या ट्रैक्टर के नीचे साइकिल सवार आ गए हैं, लेकिन यह नहीं सुना होगा कि प्लेन के नीचे कार आ गई है। कोई अगर आकर आपको यह कहता है कि प्लेन के नीचे कार आ गई है तो आप उसे मानसिक रूप से विक्षिप्त बता देंगे। लेकिन आज ऐसा दिल्ली के एयरपोर्ट पर हुआ जहां एक टेक ऑफ होने वाली प्लेन के नीचे अचानक से कार आ गई। नीचे भी ऐसे आई कि कार सीधे जाकर विमान के नीचे फंस गई। क्या है यह अजीब मामला? क्या उस कार ड्राइवर ने शराब पी रखकर कार चलाई थी और कैसे आज इस एयरपोर्ट पर एक बड़ा हादसा टला, आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
SK Mandal group of institutions nursing, paramedical, pharmacy और मैनेजमेंट पाठ्यक्रमों के लिए मुफ्त ट्रेनिंग का अवसर लेकर आया है। छात्र ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए www.skmgi.in पर जाएं तथा ऑफलाइन आवेदन उपलब्ध है SK Mandal group of institute के किसी भी संस्था या हिंदुस्तान मीडिया के पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर या गया के कार्यालय में। आवेदन शुल्क मात्र दो सौ रुपये है और फॉर्म जमा करने की अंतिम तारीख है तेरह अगस्त 2022। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें।
यह पूरा मामला Delhi Airport का है, जहां Indigo की एक फ्लाइट में सवारी बैठ चुके थे। प्लेन टेक ऑफ होने वाली थी, सब कुछ सही चल रहा था। प्लेन पटना के लिए जल्द ही उड़ान भरने वाली थी, लेकिन इसी बीच Indigo के एक विमान के नीचे अचानक से कार आ जाती है। आपको याद ही होगा कि पिछले कुछ समय से तकनीकी गड़बड़ी के कारण कई दर्जन विमानों की आपात लैंडिंग हुई है। डीजीसीए ने विमानों में हो रही अचानक खराबी के कारण सख्त कार्रवाई भी की। कुछ दिन पहले ही संसद में एक प्रश्न का जवाब देते हुए उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा था कि पिछले छह महीने में अड़सठ एयरलाइन के चालक दल ब्रेथ एनालाइजर परीक्षण में यानी कि सांस परीक्षण में फेल रहे हैं। इस टेस्ट में फेल होने वालों में से एक दर्जन से अधिक पायलट शामिल थे। उन्होंने इस दौरान यह भी कहा कि जनवरी 2022 से जून 2022 तक 14 पायलट और बावन चालक दल के सदस्यों का अल्कोहल टेस्ट पॉजिटिव आया है, यानी कि उन्होंने शराब पी रखी थी। कुछ दिन पहले ही दो पायलट और दो केबिन क्रू दूसरी बार अल्कोहल टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए थे। दूसरी बार पॉजिटिव आने के बाद उनका लाइसेंस अगले तीन साल तक के लिए निलंबित भी कर दिया गया है। ऐसे में Indigo के विमान के साथ जब यह हादसा हुआ तो इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि फिर क्या शराब पीकर ड्राइवर ने एयरपोर्ट पर यह हरकत की। कार गो फर्स्ट कंपनी की थी। गो फर्स्ट कंपनी द्वारा दिए गए बयान में बताया गया है कि कार के प्लेन के नीचे आने से Indigo विमान को कोई क्षति नहीं हुई है। ड्राइवर ने Indigo विमान के पहिए के ठीक नीचे ही कार को रोक दी थी। Indigo plane six E two zero zero two Patna जाने के लिए उड़ान भरने को तैयार था, तभी यह कार अचानक से नीचे आ गई। इस घटना के बाद एयरपोर्ट पर भारी अफरा तफरी मच गई। गो फर्स्ट कंपनी की यह कार वहां तक कैसे पहुंची, इस बात की जांच की जा रही है। इसके बाद ड्राइवर का सांस परीक्षण किया गया, जिसमें उनका टेस्ट निगेटिव आया। संबंधित अधिकारी ड्राइवर से इस मामले में पूछताछ कर रहे हैं कि वह गाड़ी उस प्रतिबंधित क्षेत्र में गया ही क्यों था।
वीडियो में यह साफ साफ दिख रहा है कि विमान के नीचे कार को देखकर Indigo के ग्राउंड स्टाफ पूरी तरह से अचंभित हो गए थे। कुछ ग्राउंड स्टाफ बोल रहे हैं कि गाड़ी को वहां क्यों ले जा रहे हो, इससे विमान को नुकसान हो सकता है। गनीमत यह रही कि वह कार विमान को छू नहीं पाई और इस कारण से बड़ा हादसा टल गया। नियम के अनुसार जहां यह विमान पार्क था वहां पर किसी तरह की गाड़ी को ले जाने की इजाजत नहीं है, यानी कि कोई भी गाड़ी वहां पर ले जाना प्रतिबंधित है। विमान में यात्री भी बैठे थे। यह ड्राइवर किस परिस्थिति में गाड़ी को वहां ले गया था, इसकी क्या मंशा थी, यह क्या करना चाहता था, इस बात की पूछताछ सुरक्षाकर्मी ड्राइवर से कर रहे हैं। वैसे भी आप लोग पिछले कुछ महीनों से यह सुन रहे होंगे कि कई विमान कंपनियों की प्लेन उड़ान भरने के तुरंत बाद कोई न कोई खराबी आ जा रही है, जिस वजह से उन्हें निर्धारित जगह से पहले ही प्लेन को लैंड कराना पड़ रहा है। पिछले एक महीने में स्पाइस जेट के आठ विमानों में तकनीकी खामी आ चुकी है, जिसके चलते सैकड़ों यात्रियों की सुरक्षा में खतरा पैदा हो गया था। आपको याद ही होगा कि 5 जुलाई को 150 यात्रियों के साथ दिल्ली से दुबई जा रहे स्पाइस जेट के विमान में अचानक खराबी आ गई थी, जिस कारण से उसे पाकिस्तान के कराची में लैंड कराना पड़ा था। इसके बाद एविएशन सेक्टर के रेगुलेटर डीजीसीए ने स्पाइस जेट पर सख्त कार्रवाई की थी। अगले आठ हफ्तों तक उसके 50 प्रतिशत विमानों के उड़ान पर रोक भी लगा दी गई थी और इस कंपनी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था। आज दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से पटना के लिए उड़ान भरने वाले प्लेन जिसमें सवारी बैठ चुके थे, उसके नीचे अचानक कार आ जाने से हादसा होते होते बच गया। अगर समय रहते ड्राइवर ने कार न रोकी होती तो यह बड़े खतरे में बदल सकता था। इस पूरे प्रकरण की जांच की जा रही है, हर पहलू को जांचा परखा जा रहा है, सीसीटीवी कैमरे की मदद ली जा रही है, साथ ही सुरक्षाकर्मी द्वारा कार ड्राइवर से इस मामले को लेकर पूछताछ भी की जा रही है। अगर आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल, बहुत बहुत धन्यवाद।